हेलो व्यूअर्स, आज हम बात करते हैं Creta and XUV 300 के बारे में। ये न्यू XUV 300 है महिंद्रा की। सामने आपके देख रहे हैं आप, ये है Creta 1.4 लीटर diesel engine. ये top model petrol manual transmission की एक महिंद्रा है। इसमें विद sunroof है। आगे आप देख सकते हैं D R Ls, L E D lamps and fog lamps के साथ आती है। अलॉय व्हील्स 17 इंचेस के हैं। पीछे भी आपको ये under 4 metre segment car है। इसमें अगर अंदर बैठ के पीछे बात करी जाए तो काफ़ी अच्छा लेग रूम मिलता है with sunroof and top notch सारे इसके स्पेसिफिकेशंस हैं कार के। रिवर्स पार्किंग कैमरास भी हैं। पीछे बूट भी अच्छी है, three fifty litres boot space, defogger भी है। इसमें एक प्रॉब्लम लगी कि इसमें रियर वेंट्स नहीं दे रखे हैं, एसी वेंट्स, जो कि कंपनी क्लेम करती है कि रिक्वायर्ड नहीं है। इसमें 8 इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम लगा रखा है। लेग रूम देखिए, मैं 6 फीट टॉल हूँ, जो मेरा हाइट है, हेड रूम भी अच्छा है, ईजीली मतलब I am able to sit, बैठ सकता हूँ उसमें। ये sunroof है इसकी, देखिए top model में आती है। जो पीछे इसको करते हैं तो मैनुअली पूरी पीछे करनी पड़ती है। आगे जब आप करेंगे इसको, जब क्लोज़ करेंगे तो ऑटोमेटिक वन क्लिक से क्लोज हो जाती है। इसमें एक फंक्शन है ऊपर करने का, देखिए, जिससे कि आपको अगर सफोकेशन लग रही है तो आप इसको ऊपर कर सकते हैं। यूजुअली मर्सिडीज़ में आता है ये फंक्शन, रेगुलर sunroof में भी आता है। ये देखिए इंटीरियर इसका डैशबोर्ड और आगे इसका आप देख सकते हैं। इसमें CRUISE CONTROL भी है। ये आपके सारे बटन्स हैं, फिट एंड फिनिश देखिए। महिंद्रा में मेरे को एक प्रॉब्लम लगती है, इसकी फिट एंड फिनिश बहुत अच्छी नहीं होती बटन्स की, प्लास्टिक ही लगते हैं। देखिए पूरी स्प्लिट्स होके पूरी पीछे हो सकती हैं 60 एंड 40 रेशियो में। इसमें आपको आर्म रेस्ट और आर्म रेस्ट के साथ नीचे स्टोरेज मिल जाती है। बटन्स काफ़ी प्लास्टिक की हैं जैसे मैंने आपको बताया। इनवुड इसका क्लस्टर अच्छा है, वाइट एंड रेड में आता है। ये देखिए कैसे बटन्स दे रखे हैं top model में। इन ऑल अच्छी कार है। थोड़ा बाहर आके भी देखते थे। ये देखिए, अगर आप इसको ऐसे देखेंगे एंटर करते हुए और अगर हम इसको कंपेयर करें अभी आप देखिए इसकी boot space, अगर हम इसको पूरा डाउन कर लेते हैं सीट को, और अगर हम चलें अपनी क्रेटा में 1.4 इंजन बेस मॉडल में, तो देखिए एंटर करते ही कैसा लगता है। ये कंपैरिजन वीडियो है। देखिए क्रेटा का थोड़ा अप मार्केट अच्छी फील आती है, जो उसके बटन्स मिलते हैं और जो फिनिश है, रैप है, स्टेयरिंग और आपका जो पूरी डैशबोर्ड की जो क्वालिटी है वो बहुत प्रीमियम लगती है compare to XUV guys. आप खुद ही देख सकते हैं। Rest it's your decision. Under 4 metre XUV है, आप देख सकते हैं।